Hello and welcome back. आप देख रहे हैं News World India का खास प्रोग्राम Bollywood Gupshup मेरे यानी शिवानी के साथ। और लीजिए एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ बॉलीवुड की स्पाइसी और ताज़ा खबरों के साथ। तो देर किस बात की, चलिए करते हैं चटपटी खबरों की शुरुआत। बॉलीवुड सितारों के साथ स्टार किड्स पर भी फैंस की निगाहें टिकी रहती हैं। वैसे तो हर कोई स्टार किड्स के लाइफ से जुड़ी हर एक छोटी से छोटी अपडेट्स जानना चाहता है। वेल, जल्द ही संजय कपूर की बेटी शनाया कपूर भी फिल्मों में कदम रखने वाली हैं। हालांकि इससे पहले ही सोशल मीडिया पर उनके चाहने वालों की संख्या बहुत ज्यादा है। शनाया अपनी बोल्ड एंड ब्यूटीफुल पिक्चर्स से हमेशा ही चर्चा में रहती हैं। वो अक्सर अपने फैंस के लिए बेहतरीन पिक्चर्स शेयर करती रहती हैं। अब हाल ही में उन्होंने अनन्या पांडे और नव्या के साथ अपने पिक्चर शेयर की हैं और ये पिक्चर शनाया के घर की है, जहां पर गर्ल गैंग ने साथ में समय बिताया। पिक्चर्स में तीनों पूरे मस्ती के मूड में नजर आ रही हैं। शनाया ने कैप्शन में लिखा, my kind of crazy. Shanaya के इस पोस्ट पर कई तरह के कमेंट्स भी आ रहे हैं। शनाया के पिता ने मजाकिया अंदाज में लिखा, आज रात मेरी नींद उड़ी हुई है। तो वहीं कई और सितारों ने भी इस पोस्ट पर कमेंट किया, लेकिन कुछ लोगों ने इन मोहतरमाओं को ट्रोल भी कर दिया है। वैसे ये जो हमारे सीरियल्स हैं ना, इनमें जो कहानियां होती हैं ना, ये बहुत ही अजीबोगरीब होती हैं। यहाँ कभी किसी से दोस्ती होती है तो कभी किसी से दुश्मनी। वैसे अगर बात करें इन स्टार्स के रियल लाइफ की, तो इन स्टार्स के रिश्ते रियल लाइफ में बहुत ही अच्छे होते हैं। अब अगर बात करें दो सहेलियों के बारे में जिन्हें आप हर रोज अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देखते हैं, वैसे तो कभी किसी ने नहीं सोचा होगा कि इमली और अनोखी का रिश्ता बहुत ही गहरा है। जी हाँ, आपको बता दें कि इन दोनों बेस्टीज का रिश्ता रियल लाइफ में काफी पुराना है और ये दोनों आज भी पक्की सहेलियां हैं। और तो और इन दोनों का अपार्टमेंट भी आसपास में है। वो कहते हैं ना, समय नहीं मिल पाता तो मुलाकात नहीं होती है, लेकिन दो सखियां कब तक भला दूर रहेंगी। इन्हें जैसे ही मौका मिलता है ये पहुंच जाती हैं एक दूसरे के घर और मिलकर करती हैं ढेर सारी मस्तियां। बॉलीवुड में अपना जलवा दिखाने के बाद अब सुपरस्टार रणवीर सिंह अपना टेलीविजन डेब्यू करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, रणवीर सिंह कलर्स चैनल से अपना टेलीविजन डेब्यू करने जा रहे हैं। कलर्स एक नया शो लेकर आ रहा है जिसका नाम है the big picture. Colors channel के अलावा रणवीर का ये शो वूट और जियो जैसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी स्ट्रीम होगा। अपनी टीवी डेब्यू को लेकर मिस्टर सिंह काफी खुश हैं। रणवीर ने छोटे पर्दे से डेब्यू करने को लेकर अपने एक बयान में कहा कि एक कलाकार के रूप में मेरी यात्रा में प्रयोग और तलाशने की चाह हमेशा से ही रही है। भारतीय सिनेमा ने निर्विवाद रूप से मुझे सब कुछ दिया है। ये मेरे लिए एक अभिनेता के रूप में अपने कौशल को प्रदर्शित करने का एक मंच रहा है और मुझे भारत के लोगों से अपार प्यार मिला है। मैं कलर्स के द बिग पिक्चर्स के साथ अपने टेलीविजन डेब्यू के माध्यम से उनके साथ बेहद अनोखे और आकर्षित तरीके से जुड़ना चाहता हूँ। वहीं अब खबरें ये भी सामने आ रही हैं कि रणवीर ने पिछले हफ्ते ही इसके टीजर के लिए शूटिंग की है और ये टीजर जल्द ही जारी किया जाएगा। कहा जा रहा है कि ये शो काफी अलग होने वाला है। ये शो मनोरंजन की नई सीमाओं को बिल्कुल तोड़ देगा। शो के लिए रणवीर के साथ साथ इसके मेकर्स भी बेहद खुश हैं। मेकर्स का कहना है कि रणवीर को शो के होस्ट के रूप में इसलिए लिया गया है क्योंकि वो यूथ आइकन है और अपने मेहनती अंदाज से लोगों को मोटिवेट भी करते रहते हैं। वैसे तो अब इस शो में रणवीर का नया अंदाज देखना कमाल का होगा। देखिए, घर में जब ये फंक्शन होता है ना, चाहे वो शादी का हो या फिर बच्चे के आने की खुशी हो, यकीन मानिए बड़ा मजा आता है। तो चलिए, कुंडली भाग्य में गोद भराई की रस्म हो रही है क्योंकि फाइनली तीन साल बाद जब से हमने शर्लिन को देखा है वो भाई बस गुड न्यूज देने वाली ही होती है, लेकिन अब फाइनली गुड न्यूज आने वाली है क्योंकि भाई अब तो गोद भराई की रस्म भी हो गई है। लेकिन गोद भराई की रस्म से पहले ही, ठीक पहले ही भाई हमारी प्रीता ने होने वाले बाप को जड़ दिया जोरदार तमाचा। और फिर क्या था, आ गया कहानी में नया ट्विस्ट। वैसे जिस घड़ी का इंतजार लूथरा परिवार और न जाने कुंडली भाग्य के कितने दर्शक कर रहे थे, यानी कि फाइनली अब वो दिन आ ही गया जिस दिन शर्लिन की गोद भराई हुई है। कहते हैं वक्त की एक खासियत है, अच्छा हो या बुरा बदलता जरूर है, कभी एक जैसा नहीं रहता। कार्तिक आर्यन के साथ कुछ महीनों से ऐसा ही हो रहा है। बॉलीवुड एक्टर कार्तिक आर्यन बीते कुछ समय से फिल्मों से बाहर होने के चलते काफी सुर्खियों में थे, लेकिन कुछ दिनों पहले ही कार्तिक ने फैंस के साथ गुड न्यूज भी शेयर की थी। कार्तिक ने बताया था कि वो जल्द ही फिल्म साजिद नाडियावाला की अपकमिंग फिल्म सत्यनारायण की कथा में दिखेंगे, लेकिन अब लेटेस्ट खबरों के मुताबिक इस फिल्म को लेकर विवाद खड़ा हो गया है, जिस वजह से फिल्म का टाइटल बदलने की मांग हो रही है। फिल्म के डायरेक्टर समीर विद्वांस ने एक आधिकारिक बयान में लिखा है, फिल्म का एक टाइटल कुछ ऐसा है जो रचनात्मक प्रक्रिया के माध्यम से व्यवस्थित रूप से उभरता है। हमने भावनाओं को आहत करने से बचने के लिए अपनी हाल ही में घोषित फिल्म सत्यनारायण की कथा के टाइटल को बदलने का निर्णय लिया है। फिल्म के निर्माता और क्रिएटिव टीम भी इस फैसले के पूर्ण समर्थन में है। हम अपनी यात्रा के दौरान अपनी प्रेम कहानी के लिए एक नए शीर्षक की घोषणा करेंगे। ईमानदारी से समीर विद्वान। हालांकि फिल्म का नया टाइटल क्या होगा इस बारे में अभी जानकारी नहीं मिली है। वैसे तो यह फिल्म इस साल के अंत तक फ्लोर पर आने के लिए पूरी तरह से तैयार है। बॉलीवुड गपशप में फिलहाल के लिए इतना ही। बॉलीवुड और टीवी से जुड़े बिग न्यूज हो या स्टार्स की लाइफस्टाइल, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कंट्रोवर्सी, हर खबर मिलेगी बॉलीवुड गपशप पे। तो फिर धमाकेदार एंटरटेनमेंट के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News World India.